पुराने सिस्टम से हटकर सा यहांपूर पुलिस हाइटेक तरीके से बीड़तों की जन्सुनवाई कर रही है पुलिस अधिछक अशोक कुमार मीना जन्सुनवाई के दौरान थानेदारों के साथ गूगल मीड पर ऑनलाइन रहकर सिकायतों का ततकाल निस्तारण करके कानून विवस्था को बहरतर बना रहे हैं पुलिस अधिछक का कहना है कि यह नए उत्तरप्रदेश की पुलिस है अन्य विभागों के साथ पुलिस भी अब हाइटेक हो रही है दरसल जन सुनवाई के दोरान SHO और पुलिस अधिछक के साथ साथ दूसरे पुलिस अधिकारियों के पीच ततकाल कॉडिनेशन ना होने की वज़े से पीडित की जन शिकायतों का निस्तारण अगले दिन ही हो पाता था जब शिकायती पत्र डाक के जरिये थाने में पहुंचता था एसे समस्चा को दूर करने के लिए पुलिस अधिछक अशो कुमार मीना ने बरेली जोन में अपने जिले में एक नई शुरुआत की है उनके जार सुबह 10 बजे से एक बजे तक जिले के सभी थानेदार और अन अधिकारी गूगल मीट पर ऑनलाइन रहते हैं पीडित के पहुंचने पर ततकाल थानेदारों से घटना का फीड़बैक लेकर तुरित करवाई के निर्देश भी दिये जाते हैं इतना ही नहीं थानेदारों को भी थाने में बैठकर जन्सुनवाई करने के निर्देश पोलिस अधिच्छक द्वारा दिये गए हैं पोलिस अधिच्छक का कहना है कि उत्रप्रदेश पोलिस का उद्देश है कि लोगों को ततकाल कानूनी मदद देकर उनकी जन्सुनवाई की जाए इसी के तहट हाइटेक तरीके से जन सुनवाई की जा रही है पुलिस अधिच्छ की इस पहल के बहतर नतीजे भी सामने आ रहे हैं ततकाल सुनवाई होने पर अपरादों में भी बड़ी कमी आई है जैसे कि इस आशन की प्राइटी है जन सुनवाई तो हर रोज दस से एक के बीच के अंदर जितने भी हमारे अधिकारी और इसे चोज हैं वो गूगल मीट के तुरू यहां जुड़े रहते हैं और जो भी फर्यादी हमारे सामने आते हैं तो उनकी बात को यहां पर सुना जाता है साथ ही साथ वो अपने ओफिस में और अपने थाने पर भी पैडली सुनवाई करते रहते हैं जो भी फर्यादी अपनी बात बताता है तुरंट से सम्मान दिते से चोज़े बात की जाती है और उसका जो भी निस्तारण यथा सीग्र जो संभव है उसके वारे में डिसान दिशित क्या आता है जिससे कि उसको जल से जल निसायत किया जा सके हां इससे पहली जीज़ तो यह है कि जो पीडित की संतुस्टी है वो बढ़ती है कि हमारे सामने से चो से बात की गई है तानेवे बात की गई है, अधिकारी से बात की गई है और टूबे कम्मिनिकेशन रहता है तो उसकी जो संतुस्ती है, उसका लेवल बड़ा है